हेलो दोस्तो, दोस्तो स्वागत है आपका एक और नई वीडियो के साथ और दोस्तो आज है मेरे पास Redmi Noted Pro अगर बात करें दूसरे फोन के ही तो दूसरे फोन है Poco X2 जा है दोस्तो Poco X2, चले दोने फोन का एक बार आपको एवट फोन दिखा देते हैं उसके बाद में दॉने फोन के बीच में करेंगे PUBG टेस्ट और आपको बताने वाला है कि दॉने फोन के बीच आप कौन सा फोन बाइ कर सकते 생각이 तो दॉने फोन का About Phone मेंना आपको दिखा दिया है दॉने फोन में एक साथ PUBG पर टेप करता हूँ और देखने वाले हैं कौन से phone PUBG को पहले open करने वाला है दोने phone की speed भी देखने वाले हैं दोस्तों अगर बात करें RAM variant की तो बात करूँ Poco X2 की तो मेरे पास है 6GB RAM वही 64GB internal storage के साथ वाला variant है अगर बात करें RED भी Noted Pro की तो यह भी same variant है 6GB RAM वही 64GB internal storage के साथ वाला variant है दोस्तों करें दोने phone की price की तो इन दोने phone की price लगवाग सहम है इसी variant का सिर्फ 1000 रुपे का अंतर है तो दोने phone की price और दोने phone की specifications मैं आपके स्षीन पर दिखा दूँगा हाला के graphics का पता होगा क्योंकि भाई मैंने दोने phone की पहले भी वीडियो अप्लोड कर रक ही है अलग-अलग दोने फोन की separate वीडियो बनाकर upload कर रखी हैं चलिए एक बार फिर आपको graphics दिखा देते हैं दोने फोन कौन कोंसी graphics को support करने वाले हैं तो arrow पे click करना होगा उसके बाद settings को option भी मिल जाएगा उसके बाद graphics का option भी मिल जाएगा बात करें अलट्रा सपोर्ट करेगा हमारा पोक एकशू और श्मूद में एक्स्टीम सपोर्ट करेगा रङड मिनोटट परो अगर बात करें हाई graphics की तो रडवी नोटट परो HDR प्ल्स अलट्रा को support करता है अगर बात का इस की टेफ एडी प्लास हाई को करता है जहां सब्सक्राइब करना नोरे में तो फोन के बारे में नोर्ट में आपको प्रोसों धा किनी सॉमस्या सब्साइद करें तो हमारे रेडमी नोटेट रूमें अपको प्रोसैसर कंटर दिया long कोई प्रॉब्लम को नहीं होन वाली है अगर बात करने इंग्छ प्रोसरे सब को इटा गएक नूए प्रोससर आपको अच्छे दिये गई को अच्छे दिये गईए अगर बात करते तो इनुए फोन अच्छी आपको जरूर बताऊंगा, कैमरे की क्वालिटी कौन से फॉन में आपको अच्छी मिल जाती है, चले दोस्तों अब बात करें पोको X2 के जारे स्कोप की, तो पोका X2 को जारे स्कोप डिले नहीं है, काफ अच्छी सा गेमिक इसमें कर लेते हो, जैसा कि आप इसमें तो बहुत केमरे आपको डौनियं फोन में सैम द्ये गहीं है, 20- предлож已經 काफ जाता है, लेकर बात करें केमरे करी तो पोको X2 को क्वालिटी में जाती है, रेड़े डिशा इनोटेट प्रो के हिसाब से, 看看 सकीर जाती है, लेकर जाती है, पोको X2 की क्वालिटी जादा अडिए वाली है चले जैरि चोप को लिख लिए नहीं है आगे परोफ्मेस दिखाएंगे फॉन में कैसी परोफ्मेस मिल जाती है बात करेंगे रैडबी नोटर्प्रों के जैरिसकोप की तो भाई जैरिसकोप तो उसकाव डिले तो का प्याश्य से वर्क करता है आगे आपको काफी अच्छा फोन है और काफी अच्छी डिवाइस आपको को काफी अच्छी चिक करा देता आए अगर आप इसमें 3-4 घंडे तक लगातार भी गेमिंग करोगे तो भी आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है रैंडी नोड़ेत प्रोर काफी अच्छी वाईस है तो करने मेरे पास दो आप्सन हैं तो भाई आप कौन सा फणवाइक कर सकते हों क्यूंकि दोने फ़ोन को प्राइज लगवाग से हमें दोस्तों अगर बात करेंगे केमडी के लिए तो आपको केमरा में आपको बताई दिया है camera की quality हमारे Poco X2 की ज़्यादा बेटर है आप Poco X2 को buy कर सकते हो अगर आप एक अच्छे camera चाहते हो आप gaming थोड़ी बहुत करते हो तो भी Poco X2 को buy कर सकते हो चलिए आगे दिखाएंगे आप ज़्यादा gaming करते हो तो आपको कौन सा phone buy करना है जहां दोस्तो वीडियो को पूरी देखते रहे न मैंने दोने फोन का प्रोसेसर बता दिया प्राइज बता दिया अगर बात करें दोने फोन की बेंटरी की तो भाई आपको Poco X2 में 4500 mh की बेंटरी दी गई है वहीं बात करने हमारे Noted Pro की तो उसमें भी आपको 4500 mh की मेंटरी मिल जाती है अगर बात करें बैक अप की तो दोने फोन काफी अच्छे से बैक अप दे देते हैं दोने फोन में हमें कोई दिकत नहीं हो पाती है चलिए गेंपले की बात करें तो काफी अच्छे से ग्राफिक समय रेंडर होते है पोको X2 में भी और हमारे नोटेट प्रो में भी क्योंकि भाई नोटेट प्रो तो एक गेमिंग फोन है तो प्रोसेसर उसमें आपको काफी अच्छे से हो जाती है यह बात आपको भी पता होगी लेकिन पोको X2 भी काफी अच्छे डिवाइस है आप कैमरे यूज़ करना चाहते हो बिल्कुल यूज़ कर सकते हो कैमरे क्वालिटी काफी अच्छे आपको दे गई है आप सेल्पी लेना चाहते हो फोको X2 से बिल्कुल ले सकते हो वीडियो बनाना चाहते हो वो भी आप बना सकते हो दोस्तो fnly बात करें आपको कौन सा फण गैमिंg के लिए अभी वाय करना है 2021 में गैमिंग के लिए इन दोने मिंद मीं से अगर आपको एक बाय करना है दोस्तो मैं आपको बताई दिया है रैटमिनोटल पुरी एक काफी अच्छी डिवाईस है काफ़ अच्छे से गेमिंग आपको करा दे दिये इसकी प्राइज 16,000 के आसपास है हमारे Poco X2 की 15,000 के आसपास है तो प्राइज में डिफ्रेंसर पे 1,000 का है तो भाई आप थोड़ी बहुत गेमिंग करते हो दिन में एक दो मैं चा एक दो घंटी भी कर ले तो तो भी आपको Poco X2 में कोई दिक्कत नहीं होने वाली है आपको एक अच्छे केमरे चाहिए केमरे के साथ थोड़ी बहुत गेमिंग भी चाहिए तो भाई Poco X2 आपके लिए बढ़िया डिवाइस है काफे अच्छी डिवाइस है केमरे काफे अच्छी क्यालिटी आपको इसमें मिल जाती है हाला कि नोटेट प्रो के केमरे भी खराब नहीं है भाई काफे अच्छे कैमरे है लेकिन फिर भी आप दोनं को कंपेर करोगे तो आपको quality Poco X2 भी काफी अच्छे लगने वाली है तो उससाब से तो आप Poco X2 को भाई कर सकते हो प्राइज भी थोड़ी काम है और गेमिंग ही आपको करा देता है काफी अच्छे से अच्छी डिवाइस नहीं है आप इतने लंबी गेमिंग करो Xtreme Gaming करना चाहते हो तो आप Redmi Note 8 Pro को ही चुने Note 8 Pro कौफी अच्छी डिवाइस है इन दौनों फॉन के बीच अगर आप कामपेर करना चाहते हो तो भाई मेरी तरफ से Redmi Note 8 Pro आपको बायक करना चाहिए दोस्तो इस वारे में आपके क्या राया है आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो और दोस्तो आपके हिसाब से कौन सा फोन आमें गेमिंग के लिए बायक करना चाहिए और कौन से फॉन के कैमरे अच्छे हैं आपके हिसाब से आप वो भी मुझे कमेंट में जरूर बता सकते हो दोस्तो वीडियो को पूरी देखकर जाना आगे मुझे किसे भी फॉन में कोई दिक्कत मिलेगी तो आपको बता कर जरूर जाओंगा मैंने आपको बताई दिया गेमिंग के लिए आपको कौन सा फॉन बाय करना है दोस्तो आपके पास कौन सा फॉन है जिसमें आप गेमिंग करते हो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो अगर आपको कमेंट में बतादना इं दोनों के बाय इन दोनों के बिच फॉन को बेस्ट है आप इस फॉन को बाय कर लिजे चले जस्तो वीडियो को लाश्टक देखकर जरूट जा इएगा आजकी वीडियो में यह आपसे कुछ बता ना चाहता था Noted Pro, Poco X2 से काफ़ी अच्छी डवाईस है आप Redmi Noted Pro और Poco X2 के बीच एक Extreme Gaming करना चाहते हो तो आप Redmi Noted Pro को ही चुने आप थोड़ी बहुत Gaming करते हो, दिन में 1-2 घंटे Gaming करते हो तो भी आप Poco X2 को बाई कर सकते हो आपको कोई दिक्कत नहीं उने वाली है तो दूस्तो आज की डूम कोई चतना ही मिलते की और वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जैवाई